नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए Jharkhand के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं।
Jharkhand में नियुक्तियों को लेकर जल्द होगी वैकल्पिक व्यवस्था। उन्नीस सौ बत्तीस के खतियान आधारित नियोजन नीति और ओबीसी सहित अन्य वर्गों की आरक्षण सीमा को बढ़ाने संबंधी बिल को केंद्र सरकार को भेजने के आग्रह को लेकर cm Hemant सोरेन के नेतृत्व में एक सर्वदलीय प्रतिनिधिमंडल राज्यपाल रमेश बैस से मुलाकात किया। हालांकि इस प्रतिनिधिमंडल में बीजेपी शामिल नहीं हुई। मुलाकात के बाद पत्रकारों से बात करते हुए सीएम ने कहा है कि एक साजिश के तहत राज्य के मूलवासी, आदिवासी, अल्पसंख्यक और पिछड़े वर्गों के अधिकारों को छीना जा रहा है, जिसे सरकार किसी कीमत पर विरोधियों की साजिश को पूरा नहीं होने देगी। उन्होंने कहा है कि जल्द ही सरकार राज्य में नियुक्तियों को लेकर वैकल्पिक व्यवस्था करने पर विचार कर रही है। जल्द ही इसका सकारात्मक परिणाम सामने आएगा। cm Hemant सोरेन ने कहा है कि बीजेपी को छोड़कर सभी राजनीतिक दल के शिष्टमंडल राज्यपाल से मुलाकात की। इस शिष्टमंडल में जेएमएम, कांग्रेस, राजद, आरजेडी, सीपीएम, आजसू, वामदल समेत अन्य राजनीतिक दल के नेताओं ने शिरकत की। कहा है कि राज्यपाल से भेंट करने का कारण पिछले दिनों Jharkhand हाईकोर्ट द्वारा राज्य के नियोजन नीति को रद्द करना है। Jharkhand के विभिन्न हिस्सों में मंगलवार को भी सर्दी ने परेशान किया। सुबह के दौरान कनकनी से लोग परेशान रहे। संथाल के कुछ हिस्सों को छोड़कर राज्य के अधिकांश भागों का न्यूनतम तापमान सामान्य से कम रहा। राजधानी समेत कई जगहों पर सुबह के दौरान घने कुहासे में कमी आई। राज्य में सबसे ठंडा जिला सिमडेगा रहा। यहाँ का न्यूनतम तापमान 6.2 डिग्री दर्ज किया गया। यह इस दिनों के सामान्य न्यूनतम तापमान से तीन डिग्री नीचे रहा। Ranchi में न्यूनतम तापमान 9.2 डिग्री और अधिकतम 25.4 डिग्री सेल्सियस दर्ज किया गया। वहीं राज्य में 23 दिसंबर से बादल छाने का पूर्वानुमान व्यक्त किया गया है। मौसम विभाग के अनुसार राज्य में अगले दो से तीन दिन भी सर्दी में कमी आने की संभावना कम है। हजारीबाग में 18 लाख का अवैध कोयला जब्त। हजारीबाग डीसी नैसी सहाय द्वारा गठित टास्क फोर्स ने इचाक और बरही थाना क्षेत्र में छापेमारी कर अवैध कोयला लदे ग्यारह ट्रक सहित दो टर्बो गाड़ी को जब्त किया। इसमें लगभग दो सौ अंठावन टन कोयला मिली है। इसके अनुमानित बाजार मूल्य 18 लाख रुपए आंकी गई है। इस मामले में 12 लोगों को गिरफ्तार भी किया गया है। वहीं 40 लोगों को आरोपी बनाया गया। इस कार्रवाई से कोयला माफिया के बीच हड़कंप मच गया है। गिरफ्तार लोगों में ड्राइवर, खलासी एवं अवैध कोयला कारोबारी शामिल हैं। कागजी कार्रवाई पूरी होने के बाद मंगलवार को गिरफ्तार कर यूपी के सदा वृक्ष जायसवाल, लालचंद्र यादव, धनबाद के अर्जुन रवानी आदि के जेल में भेज दिया गया है।
नक्सली मिसिर बेसरा दस्ता को झटका, एरिया कमांडर कुलदीप किया सरेंडर। प्रतिबंधित नक्सली संगठन भाकपा माओवादी के केंद्रीय कमेटी के एरिया कमांडर सह मारक दस्ता का सदस्य कुलदीप उर्फ कुलदीप गांजू उर्फ टुइलू 25 वर्षीय ने मंगलवार को पश्चिमी सिंहभूम के चाईबासा में पुलिस अधिकारियों के समक्ष अपने राइफल के साथ आत्मसमर्पण कर दिया। वह Ranchi जिले के बुढ़मू स्थित कनाड़ी गांव का रहने वाला है। बता दें, यह नक्सली मिसिर बेसरा उर्फ सागर टीम का सक्रिय विश्वासपात्र और मारक दस्ता का सदस्य है। एरिया कमांडर कुलदीप ने सरकार की आत्मसमर्पण नीति नई दिशा से प्रभावित होकर मुख्यधारा में लौटने के लिए यह कदम उठाया। कुलदीप का आत्मसमर्पण कार्यक्रम चाईबासा पुलिस लाइन स्थित फुटबॉल मैदान में किया गया। Jharkhand में लालच देकर आदिवासियों का कराया जा रहा धर्मांतरण। Jharkhand में जबरन धर्म परिवर्तन का मसला लोकसभा में भी गूंजा। भाजपा के संजय सेठ ने मंगलवार को लोकसभा में Jharkhand में जबरन धर्म परिवर्तन कराए जाने का मामला उठाते हुए कहा है कि शादी के बाद जो आदिवासी बहनें इस्लाम धर्म कबूल नहीं करती, उनकी हत्या कर दी जा रही है। संजय सेठ ने शून्यकाल में कहा है कि Jharkhand में आदिवासियों का लालच देकर धर्मांतरण कराया जा रहा है। गरीबों को दवाई, अनाज आदि देना परोपकार है, लेकिन इसकी आड़ में धर्मांतरण कराया जाना गंभीर अपराध है। उन्होंने सरकार से इस ओर ध्यान देने की मांग की है और धर्मांतरण पर रोक लगाने का आग्रह भी किया है। Jharkhand के छात्रों के भविष्य के साथ खिलवाड़ कर रही सरकार, बाबूलाल मरांडी। विधानसभा परिसर में पूर्व मुख्यमंत्री बाबूलाल मरांडी ने हेमंत सोरेन सरकार पर निशाना साधते हुए कहा है कि सरकार की मंशा ठीक नहीं है, जिस वजह से युवाओं को भारी परेशानियों का सामना करना पड़ रहा है। राज्य गठन के बाद हमारी सरकार ने खतियान आधारित स्थानीयता बनाई, कुछ लोग कोर्ट चले गए, जिसके बाद न्यायालय के आदेश के कारण वह लागू नहीं हो पाया। फिर रघुवर सरकार में स्थानीय और नियोजन नीति 2016 में बनाई, लेकिन जब हेमंत सोरेन के नेतृत्व में इस प्रदेश में सरकार बनी तो स्थानीय और नियोजन नीति को खारिज कर दिया गया। वे नया नियोजन नीति लेकर आए। हेमंत सरकार की नियोजन नीति और अव्यवहारिक थी, जिसका विरोध हम लोग शुरू से ही कर रहे थे। वहीं Jharkhand हाई कोर्ट के निर्णय के बाद वही हुआ जो हम लोग कह रहे थे। सामान्य वर्ग के विद्यार्थी के लिए दसवीं और बारहवीं Jharkhand के पास होना अनिवार्य और हिंदी अंग्रेजी को दरकिनार कर उर्दू को प्राथमिकता देना उचित नहीं था। नियोजन नीति पर सदन के बाहर अंबा प्रसाद ने दिया धरना। Jharkhand विधानसभा के शीतकालीन सत्र के दूसरे दिन मंगलवार को नियोजन नीति के मुद्दे पर सदन के अंदर और बाहर आंदोलन होता रहा। विपक्ष के अलावे सत्ता पक्ष के विधायक भी नियोजन नीति हाई कोर्ट से रद्द होने पर सरकार के खिलाफ धरना देते दिखे। बता दें, कांग्रेस विधायक अंबा प्रसाद अपनी ही सरकार द्वारा बनाई गई नियोजन नीति में खामियों को स्वीकारते हुए आलोचना करती दिखी। सदन के बाहर धरना पर बैठी कांग्रेस विधायक अंबा प्रसाद ने सरकार से नियोजन नीति रद्द होने की वजह से बाधित नियुक्ति प्रक्रिया को फिर से संशोधित कर शुरू करने की मांग की। उन्होंने कहा है कि पहले भी नियोजन नीति बनी थी, उसमें कई तरह की विसंगतियां थी जिसे दूर की गई थी, जिसके बाद नियुक्ति प्रक्रिया शुरू की गई थी।
राज्यपाल से मिला सर्वदलीय प्रतिनिधिमंडल 1932 पर साइन करने का आग्रह। मुख्यमंत्री के नेतृत्व में सर्वदलीय प्रतिनिधिमंडल ने राज्यपाल रमेश बैस से मुलाकात की। इस दौरान राज्यपाल से उन्नीस सौ बत्तीस खतियान आधारित स्थानीय नीति और आरक्षण संशोधन विधेयक पर जल्द स्वीकृति देने का आग्रह किया गया, ताकि केंद्र की मंजूरी के लिए बिल को जल्द से जल्द भेजा जा सके। बता दें, राज्यपाल से मुलाकात के बाद मीडिया को संबोधित करते हुए मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन ने कहा है कि Jharkhand के युवाओं को उनका हक और अधिकार दिलाने के लिए पहले भी कई बार नीतियाँ बनी है, लेकिन हर बार हाई कोर्ट के द्वारा नीतियों को रद्द कर दिया गया। इस बार भी हमने ऐसा प्रयास किया, लेकिन हमने पहले से ही पता था कि राज्य में कुछ ऐसी षड्यंत्रकारी शक्तियाँ हैं जो एन केन प्रकार Jharkhand के आदिवासी मूलवासी के अधिकारों और कुछ रोकने का काम करेंगी। सदन में 8,533 करोड़ का द्वितीय अनुपूरक बजट पेश। शीतकालीन सत्र के दूसरे दिन विपक्ष के हंगामे के बीच वित्त मंत्री रामेश्वर उरांव ने पचासी सौ तैंतीस पॉइंट आठ नौ करोड़ रुपए का द्वितीय अनुपूरक बजट सभा पटल पर रखा। इसी दौरान राजभवन की आपत्तियों के आलोक में तीन विधेयक भी वापस लिए गए। प्रश्नकाल की कार्यवाही शुरू होते हुए मुख्य विपक्षी दल भाजपा के विधायक बेल में आ पहुंचे और नियोजन नीति रद्द होने से युवाओं के भविष्य के साथ खिलवाड़ का हवाला देकर सरकार के खिलाफ नारेबाजी की। इसी बीच प्रश्नकाल के दौरान आजसू विधायक लंबोदर महतो ने सरकार से पूछा है कि पूरे राज्य में स्टोन क्रशर और बालू की नीलामी नहीं होने के कारण पिछले तीन साल में 2050 करोड़ से ज़्यादा रॉयल्टी मद में राजस्व का नुकसान हुआ है या नहीं। ऐसे में सरकार अनियमितताओं की उच्च स्तरीय जांच कराना चाहिए है या नहीं। जेपीएससी को तीन हफ्ते में सिविल सेवा परीक्षा के मार्क्स जारी करने का आदेश। Jharkhand हाई कोर्ट ने Jharkhand पब्लिक सर्विस कमीशन को कड़ी फटकार लगाई है। सातवीं से दसवीं सिविल सेवा परीक्षा के अभ्यर्थियों के marks statement, cut off marks का ब्यौरा और अन्य जरूरी सूचनाएं अब तक जारी नहीं किए जाने पर कोर्ट ने गहरी नाराजगी जाहिर की। Justice doctor S N Pathak की कोर्ट ने मंगलवार को जेपीएससी को आदेश दिया है कि वह तीन सप्ताह के भीतर ये सभी सूचनाएं वेबसाइट पर अपलोड करे, अन्यथा कोर्ट में स्वतः अवमानना का मामला चलेगा। एसडीओ कोर्ट से कुणाल सिंह सहित छात्रों को नोटिस। Jharkhand हाई कोर्ट से नियोजन नीति रद्द होने के बाद युवा अपने भविष्य को लेकर चिंतित हैं। जगह जगह युवाओं का आक्रोश भी देखने को मिल रहा है। छात्रों को एक समूह Jharkhand state student union JSSU ने यह घोषणा किया है कि नियोजन नीति की मांग को लेकर विधानसभा तक पैदल मार्च करेगी। इसी बीच Ranchi जिले के अनुमंडल न्यायिक दंडाधिकारी एसडीओ के द्वारा युवाओं के लिए मुखर रहने वाले कुणाल सिंह, मनोज यादव, विनय सिंह, देवेंद्र महतो, गुलाम सरवर और सफ़ी इमाम को नोटिस भेजा गया है।
एसडीओ द्वारा जारी नोटिस में कहा गया है कि उन्हें ऐसा प्रतीत होता है कि उक्त सभी ऐसा कृत्य करेंगे जिससे शांति भंग हो सकती है, इसलिए सभी लोगों को एसडीओ कोर्ट में उपस्थित होकर बॉन्ड भरने का निर्देश दिया गया। नोटिस मिलने के बाद छात्रों का कहना है कि युवा अपने पैदल मार्च के जरिए सरकार तक अपनी बात पहुंचाना चाहते हैं, लेकिन उन्हें नोटिस भेजकर डराने की कोशिश की जा रही है और उनकी आवाज़ दबाने की कोशिश की जा रही है। विधानसभा में उठा शिक्षकों को गैर शैक्षणिक कार्यों में लगाए जाने का मसला। Jharkhand विधानसभा में मंगलवार को शिक्षकों को गैर शैक्षणिक कार्य में लगाए जाने का मसला उठा। भाजपा विधायक बिरंची नारायण ने अल्पसूचित प्रश्न के तहत यह मामला उठाया। उन्होंने कहा कि बोकारो सहित पूरे राज्य में शिक्षकों को दर्जनों गैर शैक्षणिक कार्यों एवं लिपिक कार्य में प्रतिनियुक्त कर दिया जाता है। इससे शिक्षण कार्य बाधित हो रहा है। इसका जवाब देते हुए शिक्षा मंत्री जगरनाथ महतो ने कहा कि बोकारो जिला में ऋषिकेश प्रसाद सहायक शिक्षक उत्क्रमित मध्य विद्यालय जामजोडिया को विरमित करने का आदेश उपायुक्त को दे दिया गया। इसके अतिरिक्त अन्य जिलों में प्रतिनियुक्ति रद्द करने की कार्रवाई चल रही है। विधायक ने शिक्षकों के एमएसीपी मामले को भी उठाया है। cm Hemant ने कहा, नियोजन नीति को लेकर 20 युवाओं ने दर्ज कराई आपत्ति, जिसमें 19 दूसरे राज्य के थे। सरकार की ओर से 2021 में बनी नियोजन नीति को हाई कोर्ट से रद्द कर दिया गया। इस फैसले पर मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन ने बड़ा बयान दिया है। उन्होंने कहा है कि नीति को लेकर जिन 20 लोगों ने हाई कोर्ट में अपनी आपत्ति दर्ज कराई थी, उसमें से उन्नीस तो दूसरे राज्य के थे। साफ है कि अन्य राज्य के युवा नहीं चाहते कि आदिवासी मूलवासी को उनका हक और अधिकार मिले। राजभवन से निकलने के बाद मीडिया से बातचीत में मुख्यमंत्री ने विपक्ष पर भी जमकर निशाना साधा। उन्होंने कहा है कि राज्य में कई ऐसे गिरोह हैं जो नहीं चाहते हैं कि हमारे युवाओं को थर्ड और फोर्थ ग्रेड में भी सरकारी नौकरी मिल सके। कई राज्यों ने ऐसा कानून बनाया है जिसमें थर्ड और फोर्थ ग्रेड में स्थानीय युवाओं को सीधे तौर पर नौकरी मिलती है। नियोजन नीति को लेकर भाजपा ने फूका सीएम का पुतला। नियोजन नीति रद्द होने व साहेबगंज में आदिम जनजाति की युवती की निर्मम हत्या के विरोध में मंगलवार को भाजयुमो जिला अध्यक्ष अनूप पांडे के नेतृत्व में भाजपा ने cm Hemant सोरेन का पुतला दहन किया। मौके पर भाजपा जिला अध्यक्ष सोमनाथ सिंह ने कहा है कि हाई कोर्ट ने Jharkhand सरकार द्वारा बनाई गई नियोजन नीति को रद्द कर दिया, जो सरकार की अदूरदर्शिता का परिचायक है। जबकि रघुवर दास की सरकार ने ठोस नियोजन नीति तैयार कर राज्य में नियुक्तियां कराई थी, लेकिन वर्तमान सरकार ने एक नई नीति तैयार कर 2021 के बाद राज्य में हुई बहाली को कटघरे में ला दिया है। रूबिका हत्याकांड, भाजपा की इक्कीस सदस्यीय टीम बुधवार को जाएगी बोरियो। रूबिका हत्याकांड को लेकर प्रदेश भाजपा दीपक प्रकाश ने इक्कीस सदस्यीय टीम का गठन किया है। यह टीम भाजपा अनुसूचित जनजाति मोर्चा के प्रदेश अध्यक्ष शिवशंकर उरांव के नेतृत्व में 21 दिसंबर को घटनास्थल बोरियो बेलटोला जाकर पीड़ित परिवार एवं ग्रामीणों से मिलेगी। इस टीम ने भाजपा अनुसूचित जनजाति मोर्चा प्रदेश अध्यक्ष शिवशंकर उरांव सहित गंगोत्री कुजूर, दिनेश उरांव, लुइस मरांडी, ताला मरांडी, अनंत ओझा शामिल हैं।
पलामू के पांडु से प्रधानाध्यापक गिरफ्तार, छात्राओं से करता था गंदी बात। राजकीय उत्क्रमित मध्य विद्यालय लभर पांडु के प्रधानाध्यापक विश्वनाथ राम को पुलिस ने गिरफ्तार कर लिया है। गिरफ्तारी के बाद उन्हें पांडु थाना में रखा गया है, जिसके बाद बुधवार को जेल भेजा जाएगा। शिक्षक की गिरफ्तारी मंगलवार को एसडीएम राजेश शाह और डीएसी मनोज कुमार की जांच के बाद की गई। विद्यालय की छात्राओं ने गंभीर आरोप लगाया था कि प्रधानाध्यापक जब पढ़ाने आते हैं तो सीने से दुपट्टा हटाकर क्लास में बैठने को कहते हैं, ऐसा नहीं करने पर डंडा से मारते हैं। मंगलवार को डीएसी मनोज कुमार व सदर मेदिनीनगर एसडीएम राजेश कुमार शाह ने विद्यालय पहुंचकर शिकायत की जांच की। इस दौरान चार छात्राओं ने पूछताछ में शिकायत को दोहराया और बताया कि प्रधानाध्यापक स्केल से दुपट्टा हटाने का इशारा करते थे। कोरोना को लेकर अस्पतालों में अपडेट करने की कवायद शुरू। चीन के राष्ट्रीय स्वास्थ्य प्राधिकरण ने चीन के अंदर 2023 में कोरोना विस्फोट होने की बात कही है। इसमें 10 लाख लोगों की मौत होने की संभावना जताई गई है। इस खबर के बाद खूंटी जिला प्रशासन ने अभी से ही कोरोना से निपटने की तैयारी पर काम शुरू कर दिया है। इस संबंध में डीसी शशि रंजन ने बताया है कि खूंटी जिले के सभी कोविड अस्पतालों समेत सदर अस्पतालों में कोरोना से निपटने की तैयारी पर काम शुरू कर दिया गया है। ऑक्सीजन प्लांट, आइसोलेशन वार्ड और आईसीयू सब कुछ अपडेट किए जाएंगे। डीसी ने बताया कि दो से तीन दिनों के अंदर ही कोरोना की संभावनाओं को ध्यान में रखते हुए अस्पतालों में मॉक ड्रिल भी किया जाएगा। वित्त रहित संस्थानों के खाते में अब जाएगा सीधे अनुदान। Jharkhand के अनुदानित इंटर कॉलेज, उच्च विद्यालयों, संस्कृत विद्यालयों और मदरसा में अनुदान की राशि अब सीधे संस्थान के खाते में जाएगी। अब तक जिला कोषागार में यह राशि जाती थी। स्कूली शिक्षा व साक्षरता विभाग के सचिव के रवि कुमार ने मंगलवार को इस पर अपनी सहमति जता दी है। वित्त रहित शिक्षा संयुक्त संघर्ष मोर्चा के प्रतिनिधिमंडल के साथ वार्ता में यह निर्णय हुआ। मोर्चा के सदस्यों ने बताया कि शिक्षा सचिव ने मोर्चा की एक मांग को छोड़ आठ पर कार्रवाई का आश्वासन दिया। शिक्षा सचिव ने कहा है कि शिक्षक कर्मचारी के खाते में सीधे अनुदान भेजना अभी संभव नहीं है। अब अनुदान की राशि सीधे स्कूल कॉलेज के खाते में जाएगी। Ranchi पुलिस लाइन में राज्य स्तरीय वाद विवाद प्रतियोगिता का आयोजन। पुलिस और मानवाधिकार दोनों का संबंध भले ही अटपटा सा लगे, लेकिन मंगलवार को दोनों एक ही मंच पर नजर आए। वजह रही राज्य स्तरीय पुलिस वाद विवाद प्रतियोगिता, जिसमें सभी जिले से चुनकर आए पुलिसकर्मियों ने ह्यूमन राइट्स पर डिबेट में हिस्सा लिया और मानवाधिकार पर अपने कर्तव्यों की जानकारी दी। बता दें, Jharkhand में जिला स्तरीय वाद विवाद प्रतियोगिता का आयोजन के बाद मंगलवार को Ranchi पुलिस लाइन में राज्य स्तरीय वाद विवाद प्रतियोगिता आयोजित की गई, जिसमें रेंज और जिला स्तरीय प्रतियोगिता में उत्कृष्ट प्रदर्शन करने वाले तीस प्रतिभागी इस कार्यक्रम में शामिल हुए।
Jharkhand के सरकारी स्कूलों में बच्चों की उपस्थिति हुई कम। Jharkhand के सरकारी स्कूलों में शिक्षा का अधिकार अधिनियम का पालन नहीं हो रहा है, शिक्षकों की कमी है, इसका खमियाजा दलित व आदिवासी बच्चे भुगत रहे हैं। कोरोना काल के बाद सरकारी स्कूलों में बच्चों की उपस्थिति में गिरावट आई है, बच्चे लिखना पढ़ना भूल गए हैं। ज्ञान विज्ञान समिति Jharkhand के विद्यालय सर्वेक्षण 2022 की रिपोर्ट में इसका खुलासा हुआ। स्कूल में भूल नामक इस सर्वे में पाया गया कि Jharkhand की स्कूली शिक्षा संकट में है। एक तिहाई प्राथमिक विद्यालयों में एक ही अध्यापक हैं। Ranchi सहित देश भर के 25 हवाई अड्डों को लीज पर देने की तैयारी। देश के प्रमुख शहरों के हवाई अड्डों के संचालन का काम निजी क्षेत्र की कंपनियाँ कर रही है। अब राष्ट्रीय मुद्रीकरण पाइपलाइन के तहत देश के अन्य 25 शहरों के हवाई अड्डों को 2022 से 25 के दौरान लीज पर देने के लिए चुना गया है। बता दें, केंद्रीय नागरिक उड़ान मंत्रालय के अनुसार पटना, Ranchi, भुवनेश्वर, वाराणसी, अमृतसर, त्रिची, इंदौर सहित और राजमुंदरी को लीज पर देने के लिए चुना गया है। एयरपोर्ट अथॉरिटी ऑफ इंडिया ने आठ हवाई अड्डों को संचालन के लिए पीपीपी मॉडल के तहत लंबे समय के लिए लीज पर दिया है। मंत्रालय का मानना है कि जनहित में इसे निजी क्षेत्र को लीज पर दिया जा रहा है ताकि देश में आधुनिक हवाई अड्डों का निर्माण हो सके। कृषक मित्रों ने कृषि मंत्री के घर का किया घेराव। कृषक मित्रों ने अपनी मांगों को लेकर मंगलवार को कृषि मंत्री बादल पत्रलेख के हिनू स्थित आवास का घेराव किया। कृषक मित्र मंत्री से बात करने पहुँचे थे, लेकिन मंत्री ने बात नहीं किया, जिससे कृषक मित्र आक्रोशित हो गए और हंगामा करने लगे। घेराव करने पहुँचे लोगों ने कृषि मंत्री मुर्दाबाद, निकम्मे मंत्री को हटाओ, Jharkhand सरकार होश में आओ, कृषक मित्रों का मानदेय लागू करो के नारे लगाए। मौके पर मौजूद कृषक मित्र महासंघ के प्रदेश अध्यक्ष शशि भगत ने कहा है कि देवघर कार्यक्रम के दौरान मुख्यमंत्री के निर्देश के बावजूद भी कृषि मंत्री कृषक मित्रों के मानदेय लागू करने के पक्ष में नहीं है। Jharkhand में मुख्यमंत्री पशुधन योजना का हाल। Jharkhand में मुख्यमंत्री पशुधन योजना खस्तहाल है। योजना का यह तीसरा साल चल रहा है, लेकिन अब तक शुरुआती साल की योजना पूरी नहीं हो पाई है। दूसरे साल की स्थिति भी ऐसी ही है। इधर चालू वित्तीय वर्ष में यह योजना शुरू भी नहीं हो पाई है। तीनों साल मिलाकर इस योजना में करीब 120 करोड़ रुपए का प्रावधान किया गया है। बता दें, राज्य सरकार की महत्वाकांक्षी योजना मुख्यमंत्री पशुधन योजना का उद्देश्य Jharkhand के किसानों को आर्थिक रूप से समृद्ध करना है। Jharkhand में कोडरमा हजारीबाग Ranchi रेलवे ट्रैक पर 101 किलोमीटर रफ्तार से दौड़ी train. Koderma Hazaribagh Ranchi via Barkakana rail परियोजना के अंतिम और पाँचवें चरण में नवनिर्माण सिद्धवार सांकी रेल लाइन पर 101 किलोमीटर प्रति घंटा की रफ्तार से ट्रेन दौड़ा कर स्पीड ट्रायल किया गया। ट्रायल के क्रम में सांकी से सिंधवार तक तेज गति से ट्रेन दौड़ा कर स्पीड ट्रायल किया गया। रेलवे सूत्रों के अनुसार 101 किलोमीटर की रफ्तार से ट्रेन को दौड़ाया गया। बताया कि स्पीड ट्रायल सफल रहा तथा ए लाइन ट्रेनों के आवागमन के लिए तैयार हैं। सीआरएस द्वारा एनओसी देने के बाद ट्रेन चलना शुरू हो सकता है।
बीएड में आज से नामांकन शुरू। राज्य के बीएड कॉलेज में नामांकन के लिए आयोजित ऑनलाइन काउंसलिंग का परिणाम रांची विश्वविद्यालय मंगलवार को जारी कर दिया है। आवेदकों को कॉलेज आवंटित कर दिए गए हैं। इसकी सूचना उन्हें उनके ईमेल पर भी दी गई है। आवेदक 25 दिसंबर तक नामांकन ले सकते हैं। प्रथम राउंड की काउंसलिंग में छियासी सौ इक्यानवे आवेदन प्राप्त हुए थे। आवेदकों को अपनी पसंद के 10 कॉलेज का विकल्प चुनना था। इसके आधार पर कुल छिहत्तर सौ अठासी सीटें आवंटित की गई है। धन्यवाद।
यदि आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर बॉल का बेल आइकन दबाइए। साथ ही साथ वीडियो को एक लाइक कर अपने दोस्तों के साथ शेयर करना ना भूलें। साथ ही साथ आप हमें कमेंट बॉक्स में अपना फीडबैक अवश्य दें। Thank you.